इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Tacroz Forte XL Ointment का इस्तेमाल एक्जिमा यानी कि एटोपिक डर्मेटाइटिस के इलाज के लिए किया जाता है। यह कुछ प्रतिरक्षा कोशिकाओं की गतिविधि को दबाकर काम करता है जो त्वचा की सूजन यानी कि लालिमा और सूजन का कारण बनती हैं। यह खुजली से राहत देता है और एटोपिक डर्मेटाइटिस में चकत्ते में सुधार करता है। Tacroz Forte XL Ointment बाहरी उपयोग के लिए प्रयोग किया जाता है। इसे प्रभावित क्षेत्र पर दिन में दो चार बार इस्तेमाल करना चाहिए या डॉक्टर के सुझाव के अनुसार इसका इस्तेमाल करना चाहिए। इसे धीरे धीरे और समान रूप से त्वचा पर तब तक लगाया जाना चाहिए जब तक कि इसे रगड़ न दिया जाए। आपको इसे बहुत बार उपयोग नहीं करना चाहिए और आपको उपचारित क्षेत्र को पट्टी या प्लास्टर से नहीं ढकना चाहिए। यदि दो सप्ताह के उपचार के बाद भी कोई सुधार नहीं होता है या त्वचा खराब हो जाती है तो आपको अपने डॉक्टर को सूचित करना चाहिए। यह कुछ दुष्प्रभावों के साथ एक सुरक्षित दवा है, लेकिन आपको जलन, जलन, खुजली और लाली जैसी आवेदन साइट प्रतिक्रिया मिल सकती है। गर्भावस्था के दौरान या स्तनपान के दौरान आमतौर पर इस दवा की सिफारिश नहीं की जाती है जब तक कि इसकी स्पष्ट रूप से आवश्यकता न हो। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।